हेलो फ्रेंड्स, आज हम Rabindranath Tagore के बारे में दस लाइनें जानेंगे Hindi में। तो चलो शुरू करते हैं। वन, Rabindranath Tagore का जन्म सात मई अठारह सौ इकसठ में एक मध्यम वर्गीय बंगाली परिवार में हुआ था। टू, Rabindranath Tagore एक महान कवि, साहित्यकार, शिक्षाविद, नाटककार और राष्ट्रवादी थे। थ्री, Rabindranath Tagore के पिता का नाम देवेंद्रनाथ टैगोर था और माता का नाम शारदा देवी था। फोर, सत्रह साल की उम्र में Rabindranath Tagore ने इंग्लैंड में स्कूली शिक्षा शुरू की। फाइव, Rabindranath Tagore एक महान चित्रकार और देशभक्त थे और 1913 में गीतांजलि के लिए उन्हें साहित्य का नोबेल पुरस्कार मिला था। सिक्स, Rabindranath Tagore द्वारा रचित जन गण मन भारत का राष्ट्रीय गान है। बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान आमार सोनार बांग्ला भी टैगोर ने ही लिखा था। सेवन, काबुलीवाला, गोरा, चोखेर बाली, घरे बायरे, साधना और भी ऐसी बहुत सारी उनकी लोकप्रिय कहानियाँ हैं। एट, तेईस वर्ष की अवस्था में टैगोर का विवाह मृणालिनी देवी नामक एक कन्या से हुआ था। नाइन, सन उन्नीस सौ इक्यावन में उन्हें जॉर्ज पंचम ने नाइटहुड की पदवी से सम्मानित किया था। टेन, Rabindranath Tagore का निधन अस्सी वर्ष की आयु में उन्नीस सौ इकतालीस के सात अगस्त को हुआ था। धन्यवाद। अगर मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। Take care, bye bye.